तिसरा अनसम् गुर्दर्म मैं आपका पिछरी व्युजियों में हो चुका है यापका चौथा उसमुर्दर्म क्या हो तो परासरण आप Ox Multip fib 289 ऐसर पराजण आपका चौथा उसमुर्दर क्या है औह यह आमसर कुछ हिरह और पड़नी पुरेह कि जिसे परासरण, आस, मोसिस, परासरण क्या होता कि, अरसन पुर्धन का आपका परासरण क्या होता है, लेकिन पहले आपको परासरण क्या होता है, जिलियां क्या होती है, अर्दपार्गम जिलियां क्या होती है, परासरण क्या होती है, विस्रण क्या होती है, और फिर पढ़ रहले हैंगे आप लोग परासा दाब मारत क्योंकि ऐसे अपर अप्री निक्रीयक पड़ेंगे को है तो है चाहिए अबलगो पहले पढ़ेंगे कि कि वहां कि या है उसमें विलाइक क्या हो वहां क्या है पहले समल देखेंगो नहीं कि बाक रिया धित है विलायक विल्द अवले फिर समयत वाले विल्ग inning 3 आधिक ऑल पार्ग जलिवसे आकश्म है खांप गम जली में चैनल सब्सक्राइब होते हैं कि ओर कंस अमें जल्द अलबाइब होते हैं तो से succeed तो आपको मालू में कि अर्द्र पार्गम जिल्दी क्या होती है ठीक है तो इसी लिए पहले पढ़ेंगे इसके बाद आपको पढ़ेंगे इसमें पढ़ेंगे जिल्लिया कि जिल्लियां क्या होती है किसी ठोस या द्रव की बहुत पतली परत कराती जिल्ली ठीक है आपको जिल्ली पढ़ेंगे कि जिल्लियां पढ़ेंगे फिर परासर पढ़ेंगे ठीक कि ठोस किसी ठोस या द्रव की बहुत पतली परत कराती जिल्ली और जिल्लियां तीन परताती होती है एक पार गम जिल्ली पार गम जिल्ली यह क्या होती है कि वे जिल्लियां जिनसे विलियन के सभी प्रकार के काड़िया आणु में दूसरी और जिने होगी कर लाते उन्हें बोलते हैं पार मुष्टी जैसी की चंधी समय लेजिए है कि वाश री जिस पर च look जिसमें से याह सभी प्रकार की इर्द दूसरी ओर जिर यहां शकर घर आता है कि अशें बोलते हैं पार मुष्टी और और पर वर भाण गूूंद अपार गम जिन्री ये क्या होती है कि बे जिन्रिया जिन से विनिये के सभी प्रकार के कड़ या आड़ों दूसरी ओर नहीं निकल पाते हैं उसे बोलते क्या है अपार गम जिन्री तीसरा आपका है अर्ध पार गम जिन्री अर्धित पारिगम जिली ये क्या होती है कि वह जिली या बेजिलिया जिन से केवल विलायक के करण कर्ण करन नहीं निकलते आर्धि पारवां जिली कर आती हैं इमाधि की वें जितिलिया है कि पंचहेग ते यहन नहीं निकलते हैं उन्हें बहुते आंज पारवां कम जिली या शिंकर कॉंजलिया अर्थ पार्गर्ण जिल्या та तो कि इसमें क्या हुता है यह तो टाक्ति क्यों थे हैं एक प्राक्तिक और एक करति क्यों प्राक्ति का प्र सी क्या Nhーツ । दो जासे अंदोर की जिल्ली किस्पीस इसकी जिल्ली अंडे की जिल्ली आती है और करतिम क्या होती है जो करतिम विद्वारा बनाई आती है जैसे कापर फेरो साइनाइट कापर फेरो साइनाइट सियू टू एफी सियर का ओर सिक्स यह कापर फ्रेरो साइनाड की अर्द पार्वन जिली कृतिम अर्द पार्वन जिली है और यह सब सची जिली होती है ठीक जो कृतिम होती हूँ सबनों या तो अर्द पार्वन जिली क्या होती है कि वे जिली जिल्शरे के निसलि द्लक्त भात पर दोर्फिक होती है अब दको खलिक जासे कि जिल्द आंढे की जिल्द प्र? कि अम्गोन की जिरीन की है आर बास तो सुना रहाँ ने जिलियां यह मनुस्तों चपर पर एक्ता कि निगन नहीं देतें और मनीटे हैं यह आपकी एक पर गणिंद्र मार गड़ीव चोंत हैं 먹어 पराशन दाफ उसमें आपको हेडिंग डालेंगे जिलियां कि इसमें को किसी ठोस या द्राव कि बहुत पतली परत बहुत पतली परत जिल्ली कराती है ये जिल्ली परत तीन प्रकार्पी होती है नंबर ए पार्गम जिली पार्गम जिली लेगो वे जिलिया वे जिलिया जिनसे होकर विलियक के सभी प्रकार के काड़ या आड़ो जिनसे होकर विलियक के सभी प्रकार के काड़ या आड़ो दूसरी ओर निकल दाते हैं दूसरी ओर निकल दाते हैं पार गम जिली कराती है पार गम जिली कराती है बीन पर डिगे अब पार गम जिली पार गम जिली बेज लिया बेज लिया जिल्चे होकर बिलियक के किसी प्रकार के काणू या आणू काणू या आणू दूसरी ओर नहीं निकलते अब पार गम जिली कराती है अब पार गम जिली कराती है हड़कार के सी अब पार गम जिली अब पार गम जिली बेज लिया बेज लिया जिल्चे होकर केवल विलायक के काणू या आणू दूसरी ओर निकलते है पारानुतू विले के काणू या आणू नहीं निकलते है अर्ध पार गम जिली कराती है सब्सक्राइब पार गम जिली सब्सक्राइब पार गम जिली ऐसा लिशेक्त चाहिए कि वह जिली जिससे होकर केवल विले के काण तो निकल लाते है परत विले के काण निकलते नहीं है उसे बोलते क्या अर्ध पार गम जिली जैसे जैसे अंडे की जिली काण अंगूर वा किश्मिस की जिली तथा पित्यासे तथा पित्यासे आदी पित्यासे क्या करता? जन को निकल लाने देता की मिलायको पित्यासे आदी प्राक्तिक अर्ध पार्गम जिली है आदी प्राक्तिक अर्ध पार्गम जिली है कापर फेरोसानाइड उसी क्या के निकली जिली है नहीं लाने जिली कापर फेरोसानाइड कापर फिरोसानाइड सबसे अच्छी क्रतिम अर्देपार्गम जिल्नी है कृद्फिरोसानाइड सबसे अच्छी क्रतिम अर्दपार्गम जिल्नी है करतिम आर्दपार्गम जिल्नी है आपला आपने वेडिंगा नहीं देगा कि परा सरण परा सरण कि वहां किरिया जिसमें मिलायक के आड़ू कम सांदता वाले विलियन से अधिक सांदता वाले विलियन की हो अधिक पारगम मिचली में से प्राप्तिक प्रवाइद होते हैं परा सरण कराती है अधिक सांदता वाले विलियन के अधिक सांदता वाले विलियन की होते हैं अर्द पारगम जीरी में से प्राक्तिक प्रवाहिद होते हैं कि प्राक्तिक प्राइग होते हैं तो कठाथ इया प्रास्वा टीज ही तो कि विलायक क्यांट का कम सह आयुकर मथदियों से अधिक साथ्न ऑड़ेश लिए रूत कि युर अर्द आदक है हो .... एक से प्राक्तिक प्राहार को हम कहते हैं कि अधुकष से लेवीरा परोका विदायट के अधुकर कि कम सांधता वाले विल्यम से का इसका यांट के ताहिवень प्लेकएρα हो बिलायक के अडू का कप सांधता वाلة भी एंचे हम आदू सांधता वाले पढल प्लियम की ओर कि अर्धा पारलगम में जली है हैlike पार गम जिली में से प्राक्तिक प्रवा को परासरण कहते हैं परासरण कहते हैं फिल पर कहती जगा गम सांता वनी से अधिसाता वालेशीर की ओर अर्दे पारिण में जिली में से प्राक्तिक प्रवा को परासरण कहते हैं अर्था इसका त्या के से इसी प्रमों जिली का होना आज़ब है सब को संना का परासरण कि कम सांथता विजुछ अधी सांथता व हाले मिदी वहूओ विलायग पोझार को पर्मार्मानु तै कестно परörtूप स्पूरा इसका एक जाम्म होग लिए उप्रास को एक प्रियोग वडरा में जोने लिए समझे को आप यह प्रियोग करके भर में देख सकते हो कि गर में आप सब्सक्राइब इसमें दो क्यांकि इंको क्या करते हैं कि तो है कि इसमें जो है है कि तब पानी में थोड़ा अलग हो रहाए जिससे का तो और चीटा अलग रहाएगा क्योंकि कफोर चिल का कैल्शिक कार्बूनेट का होता इससे क्रिया और रहाती हूं आसानी से अलग हो रहाएगा जिससे आपकी जिली नहीं फटेगी और फिर क्या करते हैं इसमें से एक अंडे को आशु जल डाल दिये एक अंडे को आपने किसमड़ा दिया यह आपका आसु जला है और दूसरे अंडे को दूसरे अंडे को आपने डाल दिया नमक के संत्रक पिलिये पे नमक के संत्रक पिलिये ना संत्रक पिलिये प्लाच प्राइख प्राया पीछे जाओ कि आउना इन प्लास टार्ड़ी से पढ़ाया था संत्रक के लिए टियों कि वहाँ जिसमें एक श्चित ताप पर विले की और अधी मात्रा नहीं बहुता डाता हैं बताता है आपने एक वीकर में एक वोटे में पत्युक्त करते हैं आपको नमक डालना एक जोगा नमक शुक्त सब्सक्राब कोने intent जो सब्सक्राइब करेंगे तो इसमें क्या करतेас pen कुछ समय प्रश्चा देखते हैं आशु जल्वें डाला गेंटा फूल जाता है और नमक के संद्रव पिलें डाला गेंटा जो है कि सिंकुण जाता है ठीक है कि यूँ ऐसा होता है पारावस्ट क्रिया जो क्यों देखिए अन्टे के अंदर जो द्रव है उसकी सालता क्या है अधिक है कि उसकी जो संद्रिटर्ट्रट्र अगे और जो जो मारा जल है इसकी सांद्रता क्या है कम है जल की सांद्रता क्या है कम सांद्रता वाला ही और परासर के लिए में होता क्या है कि विलायक के क्या करें कि लिए कम सांद्रता वाले विलीब से अधिक सांद्रता वाले विलीब की और अर्दपार कर जिली में से प्रॉय तो जल क्या होगा अंड यह आपका यहाँ है नमक जो जल होगा वो कहा रहा है नमक वैसे जिस कारण आपका आप आप तो कि शुनारा ऐसा पिसलम कर सकते हो कि टे क्रिया प्रिया आप क्लाती है कि प्रियोक द्वारा संदा सकते हैं इसमें क्या होता है trening in Sunko तंड में डाल देते हैं युदि को सिल्में डाल देंगे उसके प्त्राइब कहां करते हैं कि कंठोटी के कॉलत कर देते हैं कि काचोत डोता है और यसे किया तो रोगति कर्फोड छी कि हमारा अलग हो रहेगा अब एक अटे को आपने आसु जल में डाला दिया द्था आपके नमक सांतर क्लों बिल पड़ा दिया उस स्वमें पस्चाह देखेंगे यह आज जल में डाला के अंटा फूल दाता है ऑर कि आश्यू कि के अंदे के अंदर शुद्रौय से लिए इसे लीए जो रहा आश्यू जळभर को अंदर पह obliged कर जाता है और अंदर फूर डादा इसे प्रास्ट गिरिए हैं अशा इदर भी है कि नम परे िसके सालिता है और जो अंडे के अंदर द्रव है उसकी संद्धा कम होगी इसी लिए जो जल क्याड़ों है वो नमक के संद्ध पिली प्याराते हैं और अंडा आपका स्पुर जाते हैं ठीक तो लिए किसका आप पराशरब करिया को एक प्रियोक द्वारा संद्धा आअपता है। प्रियोग दो समाना कार के अंडे लेकर दो समाना कार के अंडे लेकर दो समाना कार के अंडे लेकर उनको तरिक सील में डाल देते हैं और फिर उनको निकाल कर उनसे कठोर चिल्के को साधानी पुरोग अलग कर देते हैं साधानी पुरोग अलग कर देते हैं एक अंडे को आसुजल में और दूसरी अंडे को नमक के संत्रपिल में डाल देते हैं कुछ समय पस्चाब देखते हैं कि आसुजल में डाला के अंडा फूल जाता है और नमक के संत्रपिले में कि डाला के अंडा फूल जाता है क्योंकि आसुजल की संत्रप्रा कम है और अंडे के अंदर रूपस्ति द्रव की संत्रता अधिक है इस कारण जल के अंडे के अंदर प्रूइस्ट कर जाते हैं और अंडा फूल जाता है जब की दूसरी स्थित में जब की दूसरी स्थित में नमक के संत्रत प्रिये की जबकि दूसरी स्थित में नमख के संत्रक प्रिये की सागता अधिक है और अंडे के अंदर द्रॉब और अंडे के अंदर द्रॉब की सागता कम है इस कारण जल के अंदर अंडे के अंदर से नमख के संत्रक प्रिये में आ राते हैं और अंडे के अंदर से नमख के संत्रक प्रिये में आ राते हैं और अंडा सिकूर जाता है और अंडा सिकूर जाता है अंडा नमख के राते हैं